अब डिबन वेलकम बैक टू माई नीव लोग सो गाई सभी मोग घोसबर जेक्शन पे जिसके आप देख सकते छोटा मोटा जेक्शन है और यहां पर आए भी बहुत दूरों से इस यहां पर आते हम लोग दोस्त के दोस्त का एक्जाम देबाने तो एक्जाम रूम में बैठा हुआ है तो फाइनल लोग इधर गूमने को चले आए और हम दो बंदे से देख सकते हैं और यह सनोज भाई इदर है इस बहुत ही हावा यहां पर अच्छा है वहां बहुत ही ल जारा और इस पर ज्यादा दिर गाड़ी नहीं रूखती है मातरा पांच से दस मिनेट के लिए गारी यहां पर रूखती है साइद टीकट भी मिलता यहां पर अब भी तो छोटा है सायद कुछ आने वाले समय में बड़ा जक्शन बन सकता है तो फैने लिए लोग उपर जा आए पर देख सकते हैं शेरा पुरा दूख से लाल पड़ गया और छेहरे की मास मिया के लुट गहीं बारबाद हो गे गया इस दूख की वाजासे और यहां पर देख सकते हैं यहां पे बहुत बहुत मस्त हावाई यहां पर और गाउं एना थोड़ा बहुत ही इच्छा बात है बहुत ही बाउम जगह जहां से देख सकते हुए नजारा आने वाले दिनों में यह जक्सन बहुत ही बड़ा होगा मुझा पड़पूर जैसे आजी पूर यह सबसे भी बड़ा मारे अंजास से होगा हुआ कि शोगर इस यहां से भी आप देख सकते हुए नहीं जारा लग रहा है तो ऊध्यार प्लेट फारं पूरी खूली परिविया यहां पे बाता नहीं चला इंदार्ट कर्वागर है तो मोग टिकेट का में घूम रहे तो तो यहां पर बैठते बैठेगा यहां पर तो इस यहां से देख सकते हो बगल में नीम को पहुत है जाए जांगे से बहुत एच्छा लग रहा है बहुत ही मसना जा रहा है बैठेल हमार हल्पों में तरहा है कि यह लेगो नीनिये वगढ़र देखते हैं क्या कुछ वहां पर हो यह यहां नहीं है सबसे लोग यहांपर थोड़ी देख करते हैं कि अध़र्मी साहालत खराब हो शुची है आप देख सकें कितना ज्यादा धूप है नहीं बहुत ही ज्यादा धूप है ज़ैने और हम से जाने वाले यह यहां पर बैठा जगा था यार गाइस यहां पर करीबन आदे दो गंटे वैठे ना कि आप यहां बहुत ही बंदा चुके है और इस्कूल का भी छुटती हो गया इधर गास था इसले हम लोग इस साइड बैठे बर ना उससाइड रहते हैं इसका मेरा वीडियो इतना आई था मिलते हैं नेक्स वीडियो में अधी एब्ली बान वही है आप लोगए